हमारा आज का विशे है मोह, मोह का अर्थ होता है एक ऐसा आकर्षन जिससे छूटा ना जा सके, ऐसा खिचाब जिस पर हम काबू ना पा सके, यही होता है ना मोह, विवश होकर हम खिचे चले जाते हैं, कुछ प्राप्त करने के लिए हम अपना सब कुछ दाफ पर लगा देते हैं, वो मोह का पात्र कोई व्यक्ती हो सकता है, सत्ता हो सकती है, संपत्ती हो सकती है, कोई वस्तु हो सकती है, या शराब और जुए जैसा कोई व्यसन हो सकता है, जिस प्रकार लोहा चुम्बक से छूट नहीं सकता वैसे ही हम अपने मोह से छूट नहीं पाते और हम मानते हैं कि मोह केवल हमारे प्रेम का गहरा रूप है क्या ये सत्य नहीं? क्या हम मोह को प्रेम ही नहीं समझते? और फिर भी विचारकों ने, संतों ने मोह से छूटने का उबदेश दिया है ऐसा क्यों है? मोह और प्रेम में भेद क्या है? हम विचार कर रहे थे मोह के विशे में हमें तो सदा ही हमारे मन का मोह प्रेम लगता है किन्तो गहराई से विचार करेंगे तो हम तुरंत ही जान पाएंगे कि प्रेम और मोह के बीच एक बुन्यादी भेद है प्रेम होता है तब हम किसी के सुख की इक्षा करते हैं जब मोह होता है तब हम किसी के सुख की कामना करते हैं बस इतना सोचने पर प्रेम और मोह का भेद तुरंथ ही समझ में आ जाता है। किसी वेक्ति के प्रती जब हमारे मन में प्रेम होता है तब हम उसे सुख देने का प्रयास करते हैं। उसके प्रती मो होता है तब हम उसके माध्यम से स्वयम सुख प्राप करने का प्रेत्न करते हैं क्या ये सत्य नहीं प्रेम के केंद्र में हम नहीं होते मो के केंद्र में केवल हम होते हैं ये तो वेक्ति की बात हुई किन्तु किसी वस्तु के प्रती प्रेम और मोह में क्या ऐसा ही भेद होता है विचार कीजे यदि हमें सत्ता और पद के लिए प्रेम है तो हम क्या करेंगे सुएम अपने आपको उस सत्ता या पद के लिए युग्य बनाएंगे किन्तु यदी मोह है तो हम उसे प्राप्ट करने के लिए किसी भी प्रकार का अनुचित कारे करने को तैयार हो जाएंगे संपत्ति के लिए प्रेम है तो हम महनत करेंगे यदी मोह है तो चोरी करेंगे क्या ये सत्य नहीं हम विचार कर रहे थे मोह के विशे में जिस वस्तु या व्यक्ति के लिए हमें मोह होता है, हमारे सारे सुख का आधार हम उसे ही मान लेते हैं। जब वो प्राप्त नहीं होता, तो हमारे मन में विक्षत्ता प्रवेश करती है, जुनून पैदा हो जाता है। रात दिन हम उस व्यक्ति आवस्तु को प्राप्त करने के बारे में सोचते हैं। उसे प्राप्त करने के लिए उचित अनुचित का विचार नहीं करते। यही कारण है कि मोह से भरा व्यक्ति स्वयम को और समाज को हानी पहुँचाता है। तो क्या इस मोह से बचना इतना कठिन है? नहीं, मोह से छूटने का सरलसा उपाय है मोह को प्रेम में परिवर्तित कर दें अर्थार बस इतना जानने कि हमारा सुक और दुख किसी व्यक्ति या वस्तु के कारण नहीं हो सकता सुक और दुख ये तो हमारे अंतर का व्यपार है हमारी आत्मा का स्वभाव है जैसे ही हम किसी को अपने सुक का आधार मानना बंद करते हैं क्या तुरंथी हमारा पागलपन नहीं छूट जाता एक छूटी सी बात से विचार समझा जा सकता है बचपन में खेल के लिए पागलपन था बड़े होने पर खेल के प्रती प्रेम अवश्य है किन्तु अब पागलपन नहीं अर्थात मो बांधने का प्रयास करता है इसलिए सदा ही दुख का कारण होता है प्रेम मुक्ति देता है इसलिए सदा ही सुख का आधार बनता है इस पर विचार अवश्य कीजेगा